सो हे गाईज आज को हम आप लोग के लिए फिर से एक बहुती बढ़िया वीडियो लेगा है और आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि किस तरीकी से आप लोग अपने एंडोर स्मार्ट फोन में कुछ इस तरीकी का नोटिफिकेशन आइकन एनिमेशन को एड करेगा फेस्बुक को नोटिफिकेशन आता है तो फेस्बुक का एकन बिलिंक करेगा और साथी आप लोग जो भी अप्लिकेशन को यहां पर एड करोगी उसका आइकन यहां पर ब्लिंक होके दिखेगा तो जब गई सामने वाला कोई भी देखेगा तो आप लोग उसे एक आप देख रहा है अधितने युट्यूब चैनल चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले तो आप लोग एक अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना होगा जिसका लिंक आप लोग वीडियो को डिस्क्रिप्सर में नहीं मिलने वाला है क्योंकि यहां पर मैं डिस्क्रि आप लोगो मिल जाता है यहां पर नीची एक एरो का इकन है वहां पर आप लोगो को क्लिक कर देना है यहां पर आप लोगो कुछ परमिसन एलाओ करने होंगे गाईस तो सबसे पहला जो परमिसन है वह है नोटिविकेशन परमिसन तो उस पर ग्रेंट पर क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर आप लोग को एक option देखने को मिलेगा notify buddy name से तो उस पर click कर देना है and then यहाँ पर allow notification access का एक button है उसको मैं यहाँ से enable कर दूँगा and then फिर से allow कर दूँगा उसके बाद guys back चली जाना है फिर से back and फिर से आप लोग वापस आ जाओगा application के and यहाँ पर guys आप लोग को दूसरे नमर पर भी एक permission allow करना होगा और वो है overlay permission तो यहाँ पर भी नीचे एक grant का option देखने को मिल रहा है इस पर click कर दूँगा and then यहाँ पर भी एक option मुझे देखने को मिल जाता है notify buddy करके तो उस पर click करना है and then यहाँ पर allow display over the app जो एक button दिख रहा है उसको enable कर देना है उसके बाद guys back जाना है and फिर से back जाना है and वापस आ लोग आ जाओगे application में उसको बाद नीचे एक option देखने को मिलेगा arrow का उस पर click करना है उसके बाद कुछ ऐसा interface देखने को मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पर नीचे tick mark पर आप लोग को click कर देना है उसके बाद guys आप लोग यहाँ पर कुछ इस तरह की interface पर आ जाओगे and आप लोग के phone में जितने भी application installed होंगे वो सारे application यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर मैं scroll कर रहा हूं तो इतने सारे मेरे phone में application ने सारे so होके आ रहा है अब यहाँ पर guys मुझे चाहिए सबसे पहले तो WhatsApp का तो यहाँ पर मैं WhatsApp के पास आ चुका हू इसके बगल में जो button देखने को मिल रहा है मुझे मैं वहाँ पर click कर दूँगा तो guys यहाँ पर यह enable हो चुका है and just नीचे देख सकते हो एक user का option है और उसके बगल में Android का icon है वहाँ पर अगर आप लोग क्लिक करते हो तो आप लोग के Android system में जितने भी applications पहले से आते हैं व application यहाँ पर soho के आ रहा है अब guys यहाँ पर सबसे main setting है वो है नीचे आप लोग को corner में एक setting का जो icon देख रहा है उस पर click करना है and यहाँ पर ऊपर एक option देखने को मिलेगा enable LED का तो उसको आप लोग को देख लेना है वो enable है या नहीं मेरा यहाँ पर देख सकतो enable है उसके ब बाद guys आप लोग को थोड़ा नीचे जाना है and यहाँ पर और भी काफी सारे options देखने को मिलेंगे जिसमें की काफी ज्यादा important जो एक option है guys वो है force enable notify buddy का इसको जरू से आप लोग को tick mark लगा देना है guys नहीं तो यह application work नहीं करेगा and then फिर थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पर एक option देखने को मिलेगा burn in protection का तो इसको आप लोग को enable करके ही रखना है साथ ही नीचे कुछ और options देखने को मिल जाते है तो आप लोग इन सब को कर सकते हैं अपने हिसाब से on and off and साथ ही एक option देखने को मिल जाता है guys minimum battery limit का तो यहाँ पर guys आप लोग जितना भी percentage set तो यहाँ पर अब जब भी मेरी phone का battery 20% हो जाएगा उसके बाद guys जितना भी notification आजाए कोई भी notification यहाँ पर soon नहीं होगा क्यों guys इससे battery भी थोड़ा सा drain होने वाला है तो 20% से नीचे मैंने इसको limit लगा दिया है उसके बाद guys आप लोग को थोड़ा सा नीचे आना है नीच आप लोग को बताने वाला हुआ भी तो यहाँ पर देखो learn more का एक option देखने को मिल जाएंगे जहां पर यहाँ आप लोग को watch ad पर click कर देना है इससे क्या हो guys आप लोग का एड चलने लगेगा और उसके बाद आप लोग को यह premium feature free में मिल जाएगा तो guys यहाँ पर add आया थ so individual LED के button को enable करोगी तो यह enable हो जाएगा उसके बाद आप लोग को थोड़ा सा नीचे आना है उसके बाद guys आप लोग के एक option देखने को मिलेगा so app icon as LED इसको भी जरूर से enable करते ना है यह भी बहुत ही जादा important option है तो इसको बिल्गोल भी enable करना मत भूलना उसके बाद guys return पे click कर दूँगा उसके बाद LED size का एक option देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप लोग size जितना भी रखना चाहो रख लेना अभी के लिए मैं इतना ही रहने देता हूँ and बस guys हो चुका है अब यहाँ पर मैं एक बाद test पे click करके देख लेता हूँ तो अभी तो देख सकतो यहाँ पर एक dot का icon आ रहा है बट अभी मैं आप लोग को live test करके दिखाऊंगा कि WhatsApp का icon यहाँ पर मैंने जो set किया है वो so होता है या नहीं तो guys यहाँ पर मैंने दूसरा वाला phone ला लिया है और यहाँ पर मैं जल्दी से WhatsApp को open कर लेता हूँ and अभी देख सकतो है मैंने यहाँ पर WhatsApp पे कुछ message वगरा टाइप करके जैसे ही send किया and जैसे ही दूसरे वाले phone में notification आ रहा है तो यहाँ पर WhatsApp का icon जो है blink करके आ रहा है जो Instagram को भी मैं यहाँ पर से इनेबल कर दूँगा उसके बाद देखो bell वाले icon पर क्लिक करता हूँ तो Instagram भी यहाँ पर enable हो चुका है अब guys अगर मैं Instagram के थूदेखो अभी message कर रहा हूँ and message करने के बाद जैसे ही इस वाले phone में notification आया तो देख सकते हूँ ऊपर Instagram का भी icon देखने को मिल रहा है तो guys कुछ इस तरीके से आप लोग किसी भी app के icon को as a notification set कर सकते हो जो की दिखने में काफी बढ़िया लगता है अब बात करते है इस application को आप लोग कैसे download कर सकते हूँ तो सबसे पहले तो guys यह वाला application fully free नहीं है तो guys अगर इसका आप लोग को free चाहिए एकदम free वाला version तो आप लोग मुझे personal instagram पे message कर सकते हो मैं वहाँ पर सारी कोई को reply दे देता हूँ वहाँ पर में link दे दूँगा या फिर guys आप लोग जो है add देखके एक दिन के लिए इसका premium version free में ले सकते हो फिर से आप लोग को अगले दिन add देखना पड़ेगा तो आप लोग कर देना चैनल पर नहीं दो चैनल को सब्सक्राइब करें लेकर आता रहता हूँ और कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो comment section पूछ सकते हो या पर पर सारी को reply देता हूँ आप लोग के माइंड में अगर कोई अच्छा topic आ रहा हो या फिर कोई बढ़ी बढ़ी आप्लिकेश को बताया होगा उसे support भी जरूर से दूंगा तो बस गाईज आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye